नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल जोतिश गरंट गंगा में। आपका विनाश करना चाहते हैं तो इन सब समस्याओं का एक ही इलाज रामबान इलाज हम आज के वीडियो में बताएंगे। दोस्तों नीमबु के टोटके आज से नहीं बलकि हजारों साल पहले से इस्तिमाल होते आए हैं। जो टोटके आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो हैं नीमबु के नीमबु का इस्तिमाल करके उससे आप अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं। अगर आप जोतिश शास्त्र या वास्तु शास्त्र की किताबों का अध्ययन करते हैं तो नीमबु के उपर पूरे ग्यारह अध्याय आपको मिल जाएंगे। नौकरी पाने के लिए नीमबु का इस्तिमाल कैसे आप कर सकते हैं। अपने व्यापार को दोडाने के लिए आप लोगों को नीमबु का इस्तिमाल कैसे करना चाहिए। अगर आपका शत्रु आपका विनाश करना चाहता है तो नीमबु के टोटके से कैसे आप उल्टा आस्तु शास्त्र और जोतिश शास्त्र की किताबों में मिल जाएगी। तो अगर आपका भाग्य सोचुका है, आपके घर पर ऐसी शक्तियां आ गई हैं, जिनके कारण आपके घर में लड़ाई होती रहती हैं। पती पतनी में बनती नहीं है, तो दोस्तों आज जो टोटके ह आपको बताने जा रहे हैं, वो आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देंगे। दोस्तों नीम्बू का इस्तिमाल ना सिर्फ स्वाद को बढ़ाने के लिए होता है, बलकि स्वास्थ्य की दृष्टी से भी नीम्बू बहुत ज्यादा लाभदायक होता है। साइंस की नीम्बू के अंदर इतनी ताकत होती है कि वो एक से एक बड़ी समस्या को चुटकियों में खत्म कर सकता है। आपकी कई परेशानियों को कई बाधाओं को एकदम हमेशा के लिए आपके पास से हटा सकता है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका जीवन सुखमय तरीके से गुजरे, आपके जीवन में कश्ट कम हो, आपके उपर माता लक्षमी का आशिरवाद हो, भगवान भोलेनाथ आपको आशिरवाद दें तो इस वीडियो को बिना भगाएं अंत तक देख ले क्योंकि इस व भीरता से इस वीडियो को पूरा देख ले क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं जो की वीडियो भगा-भगा के देखते हैं, यकीन मानिये अगर आपने एक पॉइंट भी मिस कर दिया, तो आप अपना ही नुकसान कर लेंगे, हम ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए इसलि समझेंगे, तो पहले आप कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिख दें, क्योंकि अगर भगवान भोलेनाथ ने किसी को आशिरवाद दे दिया, तो काल भी उसका कुछ बिगाड नहीं सकता है, तो आखिर नीम्बू के कौन से वो दस उपाय है, ध्यान से सुनले पहला उप बुरी नजर से बचने के लिए आप लोगोंने अकसर देखा होगा जब ट्रक रास्ते से गुजरता है, गाडियां जब चलती है, या छोटी दुकाने होती है, बड़ी दुकाने होती है, उन सब में नीम्बू और मिर्च तंगे हुए होते हैं, इसका मुख्य कारण क्या है आज हम आपको बता देते हैं। पर नजर लगा देता है, तो उसका बुरा असर आपके कामकाच पर पड़ता है। कहा जाता है कि बुरी नजर से हरा पेड़ भी सूख जाता है। इसी तरह से जो चलता दौरता व्यापार होता है, वो तक बंध हो जाता है। अगर किसी व्यक्ती ने आपके उपर नजर बुरी नजर वाले व्यक्ति के एकागरता को भंग कर देता है, जिसे वो अधिक समय तक खुद को प्रभावशाली नहीं रख पाता है। तो ये सारा प्रभाव उल्टा उसके उपर पढ़ जाएगा और वो बरबाद हो जाएगा। इसलिए अगर आप कोई भी व्यापार करते हैं, नीम्बू और मिर्ची को जरूर टांकर रखें। दूसरा जो प्रयोग है वो वास्तु दोश को मिटाने के लिए है। दोस्तों हम वास्तु ज्यान का अगर आप अध्ययन करते हैं तो उसमें एक पूरा चैप्टर नीम्बू के उपर लिखा हुआ है। पूरा एक अध्याय इसके उपर है। तो यकीन मानिये उसके घर की कभी बरकत नहीं हो सकती है। सरल भाशा में समझाएं तो आपने भी देखा होगा। कई ऐसे घर होते हैं जहां परिवार के लोगों में आपस में लडाईया होती रहती है। घर में बरकत नहीं होती है और जिस घर की बरकत नहीं होती है। वो घर कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता है। इसके लिए सबसे बड़ा उपाय जो माना गया है वास्तु दोश को मिटाने के लिए वो है नीम्बू के पेड का मतलब अगर आपके घर में नीम्बू का पेड है। चाहे गमले में लगा लें, चाहे अपनी जमीन में लगा लें, आपके घर में कभी नकारात्मक शक्तियों का वास नहीं होगा और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर परिवार पर किसी ने काला जादू करवा दिया है, तंत्रमंत्र करवा दिये हैं। आप बहुत परेशान हो चुके हैं, घर की लड़ाई करकट को देख देख कर तब आपको हम बताने जा रहे हैं, वो सुनिएगा पहले तो आप लोग हो सके हैं, तो नीम्बू का पेड लगा दीजिये, लेकिन वो रातों रात तो नहीं उपता तो इसका दूसरा उपाय ये ब फिर ये नीम्बू ले जाकर किसी नदी या तालाब में बहा देना है, ये चार नीम्बू नदी या तालाब में आप बहा दीजिये, आपके घर में जो भी गलत प्रभाव था, बुरी नजर थी, मंत्र तंत्र जादू टोना किसी ने करवा दिया था, बुरी आत्मा थी, न नकारात्मक शक्तियों को सोख लेते हैं और अपने साथ बहा कर ले जाते हैं इसलिए कोशिश कीजिए कि तालाब या बहती नदी में ही इन्हें बहाए तीसरा प्रयोग है सफलता पाने के लिए अगर आप नौकरी की तयारी कर रहे हैं नौकरी नहीं मिल रही या नौकरी कर रहे हैं आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा आप कर्स के माया जाल में फंसे हुए हैं तो अब आपको एक चीज हम बहुत आराम से समझाने जा रहे हैं बहुत ध्यान से सुनिएगा और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को तुरंट लाइक कर दीजिएगा दोस्तों अगर आप अपने जीवन में बहुत मेहंत करते हैं लेकिन आपको मेहंत की अपेक्षा उचित फल नहीं मिल पा रहा है अब आप ठक चुके हैं आप नौकरी मिलने की उम्मीद कर रहे हैं लेकिन आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है आप इंटर्व्यू में पूरी तयारी के साथ जाते हैं, लेकिन आपका सेलेक्शन नहीं होता है, तो इसके लिए वास्तु ज्यान में उपाय साफ साफ लिखा है कि आपको हनुमान जी के मंदिर जाना चाहिए ध्यान रखें वो मंगलवार का दिन ही होना चाहिए जब आप हनुमान जी के मंदिर जाएं, तो आप एक निम्बू ले लें चार लॉंद ले लें हनुमान जी के मंदिर में जब आप प्रवेश करें, तो निम्बू में चार लोगों को गाड ले और वहाँ पर बैठ जाएं पाल्थी मारकर आराम से बैठ जाएं और हनुमान चालिसा का पाठ करें पाठ करते हुए जिन्स नीम्बू में चार लौन गाड़ी है उसको भगवान हनुमान जी महाराज को अर्पित कर दें अगर आप इतना कर लेते हैं तो यकीन मानिए जो आपके उपर बाधाएं आई हुई थी बहुत दूर होंगी अगर आपका मंगल अच्छा नहीं चल रहा था वो अच्छा हो जाएगा नवग्रा आपका साथ नहीं दे रहे हैं तो आपका साथ देना शुरू कर देंगे तो यकीन मानिये अगर आप competition की तयारी कर रहे हैं तो आपको नौकरी मिल सकती है नौकरी कर रहे हैं तो promotion मिल सकता है हर तरह की सफलता मिल सकती है जिसके लिए आप तरस रहे थे दोस्तों ये सारी बाते हम आपको इसलिए बता रहे हैं ताकि आप अपना और अपने पूरे परिवार का भला कर सकें तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्विस्ट करते हैं कि विडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर दबाएगा अब चोथा उपाय बताते हैं अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है या बड़ा बुजुर्ग है या आप खुद है मान लीजिए आपको नजर लग जाती है तो आपको क्या करना चाहिए तो इसमें नीम्बू को बहुत उप्योगी माना गया है अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है आप हैं या आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं और ऐसा लगता है उनमें से किसी को किसी ने नजर लगा दी जिसके कारण उसकी तबियत खराब रहती है तो एक नीम्बू लीजिए पीडित के सिर के उपर से साथ बार घुमाए सिर्फ एक ही निम्बू लेना है फिर ऐसे चाकू को ले लीजिए जिसका कभी इस्तमाल ना हुआ हो उस चाकू से नीम्बू को दो भाग में काट लीजिए फिर उसको ले जाकर घर के बाहर या घर से कहीं दूर जमीन में गाड़ दीजिए अगर आप सिर्फ इतना कर दे तो जो भी आपके उपर नजर लगी हुई होगी वो नीम्बू अपने साथ उतार ले जाएगा आपके उपर से वो नजर पूरी तरह से उतर जाएगी पांचवा वास्तुशास्त्र के अध्याय नंबर 31 में साफ साफ लिखा हुआ है व्यापार में लाभ दिलाता है नीम्बू इस अध्याय को अगर आप पढ़ते हैं तो आप जान पाएंगे कि नीम्बू का अगर आप सही तरीके से प्रयोग करते हैं तो आपको अपने व्यापार में शुद्धी देखने को मिलेंगी कई लोग व्यापार जो करते हैं, उनका व्यापार जब चल रहा होता है, तो कई बार लोग नजर लगा देते हैं, जिसके कारण व्यापार एकदम से रुप जाता है आप ठक जाते हैं कि अब क्या करें? अब तो हम फस गए तो दोस्तों इसका बहुत सरलसा उपाय है एक नीमबू को ले लें अपनी दुकान में, आफिस में उस नीमबू को एक चाकू से चार टुकडों में काट लें अपनी दुकान के चार भागों में उन टुकडों को रख दें सुभा के समय यह प्रक्रिया कीजिए और शाम के समय उन चार भागों को उठा लीजिए किसी भी नदी में बहा देना है। उससे ये होगा कि जो आपकी दुकान पे किसी ने नजर लगा दी थी। आप लोग तंगा गए थे कि आपकी दुकान नहीं चल रही है और आप इतना प्रयोग कर लेते हैं नीन्बु के साथ तो यकीन मानिये वो जो नजर लगी हुई थी। जो नकारात्मक शक्ति आपके पीछे पड़ गई थी वो आपसे दूर हो जाएगी। इतना प्रयोग करने के बाद आपकी दुकान से नजर हट जाती है। आपका व्यापार घोडे की तरह दोडने लग जाता है। ये वास्तु विज्ञान में भी लिखा हुआ है। वास्त ठक चुके हैं, भाग्य का साथ ना मिलने से आप बहुत मिहंट करते हैं लेकिन आपको उचित परिणाम ठीक से नहीं मिल पा रहा है। तो यकीन मानिये किसी ना किसी ने आपके उपर टोटका करवा रखा है। आप नौकरी की तयारी कर करके ठक चुके हैं फिर भी आपको आप लोगों को कुछ नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव दिख रहा है. आपके अंदर नकारात्मक शक्तियां का वास होता चला जा रहा है, तो सिर्फ आपको एक निम्बू लेना है. उसको गंगाजल से अच्छे तरीके से धो लेना है. इस निम्बू को धोने के बाद आपको 108 बार इस मंत्र का जाप करना है. मंत्र है ओमश्री हनुमते नमर. अगर इस मंत्र का आप 108 बार जाप कर लेते हैं और उस निम्बू में आप 4 लॉंग देते हैं, तो आप नौकरी की तयारी करने के लिए जा रहे हैं. इंटर्व्यू के लिए जा रहे हैं, तब इस निम्बू को अपने बैग में रख लीजिए. अपने पर्स में रख लीजिये, अपनी जेब में रख लीजिये, आपको ये पेपर देने जा रहे हैं, तब तो ये सब अंदर ले जाने नहीं देते हैं, तो अपने बैग में रखकर ले जाएगा यकीन मानिये जो दुरभाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था वो आपके भाग्य के रूप में बदल जाएगा अगर आप नौकरी के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आपका वहाँ पर सेलेक्शन होना तय है ये हिंदू पुराणों में साफ साफ लिखा हुआ है इस प्रक्रिया में आपको केवल तीन से चार रुपए का खर्चा है लेकिन यक तुरंत मजबूत हो जाएगा लेकिन इसका आपको 108 बार जाप करना होगा क्योंकि हनुमान जी महाराज को 108 अंक बहुत ज्यादा पसंद है 108 कोई भी क्रियाएं आप हनुमान जी के लिए करते हैं वो सफल होती है और ये क्रिया अगर आप नौकरी के सेलेक्शन के वक्त करते हैं, इंटरव्यू के वक्त करते हैं, किसी कॉम्पिटिशन के वक्त करते हैं तो आपको सफलता मिलना तै माना गया है सात्वा है सर से लेकर पाव तक एक नीम्बो को सात बार उतरना है फिर एक चक्कू लेना है उस चाकू को 21 बार उतारना है ध्यान रखिए ये सारी प्रक्रिया जो आप करेंगे शाम के वक्त होनी चाहिए शनिवार के दिन अगर आप शनिवार के दिन ये करते हैं तो 100 पर्सेंट ये काम करेगा ही करेगा। आपने साथ बार नीम्बू उतारा, 21 बार चाकू को उतारा, उपर से नीचे जब आपको उससे नीम्बू के चार टुकड़े करने हैं और किसी चौराहे पर जाना है, जहाँ पर चार रास्ते हो, दाहिने बाएं आगे पीछे, अब वहाँ पर अलग- लेते हैं, तो उस रोगी के उपर अगर कोई बुरी आत्मा का वास होगा, मान लीजिए किसी ने तंत्रमंत्र करा रखा होगा। आपके घर के बच्चे के उपर, आपके उपर या किसी के उपर भी तो वो नकारात्मक शक्तियां उस पर से अपना वास हटा लेगी, वो व्य ठीक हो जाएगा। रोगी अगर ऐसा व्यक्ति है, जिसके उपर बुरी आत्मा ने अपना वास कर रखा है, तो वो आत्मा जरूर उसका पीछा छोड़ देगी। दोस्तों ये सारी बातें आपको कही जाने को नहीं मिलेंगी, लेकिन हम सिर्फ इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपका भला हो सके। कोई ऐसी महिला है, जो बांज है, जो इस वीडियो को देख रही है, उनकी संतान नहीं है, संतान के लिए उपाय कर करके ठक चुकी है, तो ये उपाय लिख लीजिये कही कागस पर उत्तरा फालगुनी नक्षत्र एक ऐसा समय होता है, जिसे बहुत शुभ माना गया है। बहुत विद्वान, गुनवान संतान की प्राप्ती होगी। अगर आप अनेक कोशिशे करके ठक चुके हैं, लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं। यकीन मानिये सिर्फ एक प्रक्रिया ये कर लीजिये। आपके जीवन में आपको संतान की प्राप्ती अवश्य हो जाएगी। लेकिन ये उपाय किसी विशेशग्य से पूछ कर उनकी सलाह लेकर ही करें, क्योंकि हर व्यक्ति के शरीर की प्रकृती अलग किस्म की होती है। ये प्रक्रिया कर लेते हैं, आप सट्टाबा जारी करते हैं, आप जंगल में गाय चराने जाते हैं, खेतों में काम करते हैं, जो भी हो अगर आप ये प्रक्रिया कर लेते हैं, जो हम आपको बताने जा रही हैं, तो यकीन मानिये आपको कहीं ना कहीं से रुपय जरूर मिल दोस्तों एक नीम्बू लेना है उसको अपने उपर से हर शनिवार को मतलब ये प्रक्रिया आपको 41 शनिवार तक करनी है। पीपल के पेड के नीचे आप गारते चले जाएं। 41 शनिवार कुल 41 बार आपको किसी भी पीपल के पेड के नीचे नीम्बू गाना है। कुछ ऐसा हो जाएगा या फिर आप लोगों की प्रॉपर्टी इतने बड़े दामों में बिक जाएगी जिसका आपको अंदाजा ही नहीं था। तो ये अगर आप कर लेते हैं, 41 शनिवार अपने उपर से साथ बार नीबू घुमाकर पीपल के पेड के नीचे गारते जाते हैं, तो यकीन मानिये आपको अकस्मात धन की प्राप्ती होना तय है। अब दस्वा उपाय मृत्यू को चक्मा देने का दोस्तों अगर आप लोग सफर पे जा रहे हैं, जैसा आप भी जानते होंगे कई लोग ट्रैवल्स का काम करते हैं। मान लीजिए उस दिन अगर आपके उपर किसी भी तरीके का एकसिडेंट लिखा होगा, ऐसी कोई अन्होनी लिखी होगी तो वो टल जाएगी। दोस्तों ये सारी बातें वास्तुग्यान में आपको मिलेंगी और कहीं जाने को नहीं मिलेंगी। लेकिन ये सारी बातें चानबीन के हम लोग आपके लिए लेके इसलिए आये हैं ताकि आपका भला हो सके, लेकिन बदले में आपसे इतना निवेदन तो हम कर ही सकते हैं कि कमेंट बॉक्स में ओम नमः शिवाय जय शनिदेव लिखना बिलकुल ना भूले। उन्मीद करते हैं आपको जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही धार्मिक जानकारी दिलाने वाले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करे बिल आइकॉन को प्रेस करे धन्यवाद।